जी fan heter को आप अपने बेडरूम में साइड टेबल पे रख के भी इस्तेमाल किया कर सकते हैं। किचन में भी इस्तेमाल किया जा सकता है। जब आप खाना ना पका रहे हों, आपके चूल्हे वगैरह बंद हों, तब भी इस्तेमाल कर सकते हैं इसको। ऑफिस में भी इस्तेमाल किया जा सकता है। वॉशरूम में भी इस्तेमाल कर सकते हैं आप इसको। Fan heter घर में फालतू जानवरों जो परिंदे वगैरह हैं उनके लिए भी यूज़ कर सकते हैं इसको।
Assalamu Alaikum दोस्तों, क्या हाल है? सब खैरियत से हैं? मैं M Suleman Tech आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज की मेरी वीडियो जो है fan heter के मुतालिक है। ये fan heter अपने रूम में अपने आप को जिस्म को गर्म करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। दिसंबर का लास्ट मंथ चल रहा है, जनवरी शुरू होने वाला है और सर्दी अपने रूज पे है, ठंडी हवाएं चल रही हैं, जिसकी वजह से ये fan heter हमारी ज़रूरत के लिए बहुत लाज़िम हो चुका है। हम पहले जो यूज़ करते थे वो Gas Heater होता था। Gas Heater अभी काफ़ी जगहों पे यूज़ किया जा रहा है, जिसके नुकसानात हैं और बेनिफिट उसमें कोई नहीं इतना। नुकसानात ये हैं कि वो आपकी जिल्द को भी खुश्क कर देता है, पानी की आपकी जिस्म में कमी कर देता है, ऑक्सीजन की भी कमी करता है वो। उसके अलावा उसमें रेडिएशन वो पैदा कर रहा होता है जो आपके सेहत के लिए नुकसानदेह है। और अगर उसे आप चला कर रूम में सो जाएं तो वो आपको जानलेवा भी कर सकता है। इसलिए बेहतर यह है कि Gas Heater की जगह हम electric heater, जो रूम को ये इसे fan heter भी कहते हैं हम, इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बहुत मुनासिब है, बहुत कम कीमत का है ये। इसकी पावर तकरीबन एक हज़ार वाट है कम से कम, और डबल इसको पावर ऑन करके चलते हैं तो दो हज़ार वाट हो जाती है। ये आज आपकी तरफ मैं लेके आया हूँ fan heter. इसमें एक इन्होंने ऑफ़ का स्विच दिया हुआ है, पावर ऑफ है, उसके साथ खाली फ़ैन चलाना चाहिए तो वो फ़ैन भी चल सकता है। एक लाइन लगाइए, एक लाइन का मतलब है कि एक हज़ार वाट वन हीटर, एक थर्मोस्टेट इसका चलेगा। दो पे जाएंगे तो दो पे जाने का मतलब है कि दो थर्मोस्टेट चलेंगे और दो हज़ार वाट हो जाएगा। ये आपको मैं करीब करके दिखा देता हूँ, ये देखें, इसके साथ इन्होंने एक पावर लाइट दी हुई है और साथ में जो है ये इन्होंने एक स्विच दिया हुआ है जो टाइमिंग के मुतालिक है। जब आपका रूम गर्म हो जाएगा ऑटोमेटिकल तो ये बंद हो जाएगा खुद ही। बेहतर हल तो यही होता है कि चाहे Gas Heater है चाहे ये फ़ैन वाला हीटर है, आप कभी भी रूम में चला के मत सोएं, क्योंकि Gas Heater तो है ही जानलेवा। ये जानलेवा तो नहीं पर इलेक्ट्रिक तो है लाजिम। ये बच्चों के लिए भी बहुत ज़रूरी है, बच्चों को हवा ना लग जाए, ठंडी हवा कहीं बाहर से आ रहे होते हैं, क्योंकि बच्चों ने घूमना शुमना बाहर जाना, कई बच्चे आइसक्रीम भी खा रहे हैं आजकल और ठंडी हवाएं भी चल रही हैं, बाइक पे बच्चे आगे बिठा के भी लेके जा रहे हैं, तो वापस आके ये आप उनके सामने भी लगा सकते। जिन दोस्तों के घर नए बच्चों की पैदाइश हुई है माशाल्लाह से, ये उनके लिए बहुत ज़बरदस्त fan heter है। ये आप उनके लिए ला के इस्तेमाल करें और उनको सर्दी से बचाएं। जब भी आपने मार्केट से परचेज़ करना है fan heter परचेज़ करें। आजकल आपने होटलों में या दोस्तों दो दफातर वगैरह में भी देखे होंगे कि वो स्टैंड वाले हीटर यूज़ कर रहे होते हैं जो खाली रॉड वाले होते हैं, उनसे कोई इतना बेनिफिट नहीं पहुंच रहा होता, वो उसको ज़्यादा देर तक चलाना पड़ता है। एक साइड पे आप कॉर्नर पे कहीं भी चला के रख देते हैं तो उसका उसकी गर्माइश पहुंचते पहुंचते टाइम लग जाता है और लाइट भी आपकी ज़्यादा इस्तेमाल हो रही होती है उसकी वजह से। इसका ये बेनिफिट है कि आप यहाँ करीब भी रख के लगा लेंगे या थोड़ा सा दूर भी रख के लगा लेंगे, इसका जब भी थर्मोस्टेट जो हीट पैदा कर रहा है वो फ़ैन के ज़रिए आपके पास पहुँच रही होगी। जिन दोस्तों को मेरी इस वीडियो के मुतालिक कोई सवालात उनके जहन में हो तो वो मुझे नीचे कमेंट्स में बता सकते हैं ताकि मैं उनका जवाब भी दे सकूं। और जो दोस्त मेरे चैनल पे नए हैं वो नीचे दिए गए सब्सक्राइब का बटन है, इसे प्रेस कर दें, उसके साथ बेल का आइकन है उसे भी दबा दें ताकि मेरे आने वाली हर वीडियो भी आपके पास बर वक्त पहुंच सके। लाइक और शेयर लाज़म कीजिएगा दोस्तों और फैमिली मेम्बर्स तक, ताकि मालूमात का इजाफ़ा उनके पास भी हो सके। इसके साथ इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़। दुआ में याद रखिएगा।